हेलो दोस्तों, आज हमारा क्वेश्चन है write the following fraction numbers. हमें इनको किसमें लिखना है? नंबर्स। वन बाई थ्री, क्या बोला? One by three mean one by three का मतलब क्या? वन अपॉन थ्री या वन ओवर थ्री या वन बाई थ्री। इसको हम क्या पढ़ते हैं? वन अपॉन थ्री या वन बाई थ्री। ओके, अब हमारे one by five, one by five का मतलब क्या होगा? One upon one upon five. Okay, देखो ये किसमें लिखा हुआ, हमें नंबर्स में लिखा फ्रैक्शन में, one upon five, fraction upon में होता, ठीक है। Two by seven, two by seven तो क्या होगा? टू अपॉन सेवन या टू बाई सेवन या two, two over seven. Okay, fraction यही होता। थ्री ओवर एट, थ्री क्या बोला? थ्री ओवर एट में थ्री अपॉन एट। देखो फ्रैक्शन का मतलब क्या है, जहां हमारा न्यूमिनेटर होता है ऊपर वाले को हम कहते हैं न्यूमिनेटर, क्या बोलते हैं? न्यूमिनेटर्स, और नीचे वाले को हम कहते हैं डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया? फ्रैक्शन में हो जाएगा। किसमें हो जाएगा? फ्रैक्शन में। Three upon eight, eight three क्या न्यूमिनेटर है, एट क्या है डिनोमिनेटर है। अब है four over seven, four upon seven पढ़ सकते हैं हम इसको, क्या कर सकते हैं? फोर, तो ये फोर अपॉन सेवन, ये हमारा अगेन न्यूमिनेटर है, ये क्या होगा? डिनोमिनेटर, ऊपर वाला होगा न्यूमिनेटर और नीचे वाला denominator. Okay, twelve over seventeen, twelve, twelve upon seventeen, भाई यही हो। तो ये हमारा क्या हो गया? फ्रैक्शन हो गया, ठीक है। ऊपर वाला न्यूमिनेटर होगा और नीचे वाला डिनोमिनेटर हो गया, ठीक है। Eighteen by twenty five, eighteen, eighteen by twenty five, भाई ये फ्रैक्शन हो गया, ये न्यूमिनेटर हो गया ऊपर वाला और नीचे वाला डिनोमिनेटर हो गया। ओके, तो इस ढंग से हमको वर्ड्स को किसमें नंबर्स में लिख सकते हैं। ओके।